सभी को नमस्कार। संस्कृत की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। आज हम MP Board कक्षा आठवीं की पुस्तक सुरभि के सातवें पाठ का अध्ययन करेंगे। सप्तमः पाठः ऐक्यबलम, एकता का बल। कस्मिंश्चित् वने निम्बवृक्षे एकं चटकायुगलं प्रतिवसति स्म। कस्मिंश्चित् अर्थात किसी, किसी वन में निम्ब वृक्षे नीम के पेड़ पर एकम एक चटकायुगलम चिड़ियों का जोड़ा प्रतिवसति स्म निवास करता था। समये चटकया अंडानि दत्तानि, समय पर चिड़िया ने अंडे दिए। युगलम अति प्रसन्नम आसीत्, जोड़ा वह चिड़ियों का जो जोड़ा था, जोड़ा अति प्रसन्न था। एकस्मिन् दिने आतप पीड़ितः एकः मदमत्त गजः तत्र आगतः। एक दिन धूप से पीड़ित एक मदमत्त या मतवाला हाथी वहां पर आया। मदेन सह तस्य वृक्षस्य तां शाखां नाशितवान्। मस्ती में उसने उस वृक्ष की शाखाओं को नष्ट कर दिया। यस्यां शाखायां चटकायाः अंडानि आसन्, जिसकी शाखाओं पर, जिस शाखाओं पर उस चिड़िया के अंडे थे। अतः अंडानि अपि नष्टानि, इसलिए अंडे भी नष्ट हो गए। चटकायुगलम कातर क्रंदनम आरब्धत, चिड़ियों के जोड़े ने दुख के कारण रोना प्रारंभ कर दिया। रोदनं श्रुत्वा तयो मित्रं काष्ठभेदकः पक्षी आगतः। रोना सुनकर उनका मित्र काष्ठभेदक यानी लकड़ी को छेद करने वाला जो पक्षी होता है वो आगे वह आ गया। सह उक्तवान, उसने कहा, रोदनेन अलम, रोना बस करो। तेन उक्तम, उसने कहा, सह एव बुद्धिमानः यः मृतं गतं च न चिंतयति, वही बुद्धिमान है जो मरे हुए एवं गए हुए की चिंता नहीं करता। चटका तम अवदत्, चिड़िया ने उससे कहा, एषः मत्तगजः हन्तव्यः अन्यथा एषः सर्वान् पशुपक्षिपादपान् नाशयिष्यति। उसने कहा, यह मतवाला हाथी मारा जाना चाहिए, अन्यथा यह सभी पशु पक्षियों को नष्ट कर देगा। काष्ठभेदकः अवदत्, कठफोड़वा ने कहा, अहं स्वमित्रं मक्षिकाम् आनयामि कदाचित् सा गजं हन्तुम् उपायं चिन्तयेत्। मैं अपने मित्र मक्खी को लेकर आता हूँ, शायद उसके पास हाथी को मारने का कोई उपाय होगा। सः गत्वा मक्षिकां न्यवेदत् यत् वह गया और उसने मक्खी से निवेदन किया कि मम चटका मित्रस्य गृहम् एकेन मत्त गजेन विनष्टम। मेरे चिड़िया मित्र का घर एक मद मत वाले हाथी ने नष्ट कर दिया है। तस्य वधाय सहायतां करोतु। उसके वध में अर्थात हाथी के वध में मेरी सहायता करो। मक्षिका अवदत्, मक्खी ने कहा, यत् मित्रम एव मित्रस्य कार्यं साधयति। मित्र ही मित्र का कार्य पूर्ण करता है। मक्षिका तदा स्वमित्रं चतुरमण्डूकम् उपायं पृष्टवती। मक्खी ने तब अपने मित्र चतुर मेढक से उपाय पूछा। मंडूकः उक्तवान्, मेढक ने कहा, एकीभूत्वा दुर्बलाः अपि सबलं शत्रुं हन्तुं शक्नुवन्ति। एक होकर दुर्बल व्यक्ति भी सबल शत्रु का नाश कर सकते हैं। तैः सर्वैः मिलित्वा एकां योजना निश्चिता। उन सभी ने मिलकर एक योजना निश्चित की। सर्वेषां दायित्वं वितरितं तदनुसारं मध्याह्ने मक्षिकया गजस्य कर्णयोः वीणावादनं कृतम्। सभी को दायित्व वितरित किए कर दिए गए। इसके अनुसार दोपहर में मक्खी ने हाथी के कान में वीणा वादन अर्थात गुनगुनाना गुंजन किया। एतेन गजः नयन नयने निमील्य वीणावादनेन मुग्धः अभवत्। वह हाथी अपनी आँखों को मलते हुए उस वीणा वादन में, उस मक्खी के स्वर में मुग्ध हो गया। तावत् एव काष्ठभेदकः तस्य नयने चंचुप्रहारेण व्यनाशयत्। तब उस कटफोड़वा कीड़े ने उस हाथी के आँखों में प्रहार करके उन्हें नष्ट कर दिया। अनन्तरं यत्र महान् पङ्कः आसीत् तत्र मण्डूकः ध्वनिना तं जलं पातुम् आकर्षितवान्। बाद में उस मेढक ने एक कीचड़ में महान पंका अर्थात कीचड़ के गड्ढे में किसे ध्वनि करके उसको जल की ओर आकर्षित किया। अंधः गजः तस्मिन् पंके पतितः मृतश्च। अंधा हुआ वह हाथी उस कीचड़ में गिर गया और मर गया। एवं तैः तीक्ष्णबुद्ध्या ऐक्येन च सह च सः मत्तगजः मारितः। इस प्रकार उन्होंने अपनी तीक्ष्ण बुद्धि और एकता के बल से उस मतवाले हाथी को मार दिया। आत्मनो वनस्य च रक्षणं कृतम्।
सभी ने अपनी और वन की रक्षा की। इस प्रकार इस कहानी में एकता का वर्णन है, किस प्रकार सभी ने एक साथ अपनी चतुराई से और एकता के बल से उस महान बलशाली हाथी को मारकर वन की और स्वयं की रक्षा की। आइए अब हम अभ्यास प्रश्नों को करेंगे।
चटकायुगलं कुत्र प्रतिवसति स्म? चिड़ियों का जोड़ा कहाँ रहता था? चटकायुगलम कुत्र के स्थान पर निम्ब वृक्षे प्रतिवसति स्म। एक पदेन में लिखना है, अर्थात इसमें केवल निम्ब वृक्षे लिखना है। गजः काम नाशितवान। हाथी ने क्या नष्ट किया? गजः अंडानि नाशितवान। काम के स्थान पर अंडानि। चटका युगलस्य रोदनं श्रुत्वा कः आगता? चिड़ियों के जोड़े का रोना सुनकर कौन आ गया? चटका युगलस्य रोदनं श्रुत्वा काष्ठभेदकः कठफोड़वा आगतः आ गया। यहाँ पर काष्ठभेदकः लिखना है। काष्ठभेदकः काम आनीतवान। कठफोड़वा किसको लेकर आया? काष्ठभेदकः मक्षिकाम आनीतवान। कठफोड़वा मक्खी को लेकर आया। जलम पातुम गजम कः आकर्षितवान? जल को पाने के लिए हाथी ने हाथी को किसने आकर्षित किया? जलम पातुम गजम मंडूकः आकर्षितवान। जल के लिए हाथी को मेढक ने आकर्षित किया। इस प्रकार एक पदेन उत्तरम पूर्ण होते हैं। एक वाक्येन उत्तरम लिखत। एक वाक्य में उत्तर लिखो। बुद्धिमानः कः अस्ति? बुद्धिमान कौन है? यः मृतं गतं च न चिन्तयति। जो मरे हुए और गए हुए की चिंता नहीं करता वह ही बुद्धिमान है। खा। मित्रस्य कार्यं कः साधयति? मित्र के कार्य को कौन पूरा करता है? मित्रस्य कार्यं मित्रं साधयति। मित्र के कार्य को मित्र पूरा करता है। ग। मंडूकः मक्षिकां किम् उपायम् उक्तवान्? मेढक ने मक्खी को क्या उपाय कहा? मंडूकः मक्षिका एकीभूता दुर्बला दुर्बलाः अपि सबलं शत्रु हन्तुं शक्नुवन्ति इति उपायम् उक्तवान्। मेढक ने मक्खी से एक होकर दुर्बल भी सबल शत्रु को मार सकते हैं, इस उपाय को कहा। घ। मक्षिका गजस्य कर्णयोः किं कृतवती? मक्खी ने हाथी के कानों में क्या किया? मक्षिका गजस्य कर्णयोः वीणावादनं कृतवती। मक्खी ने हाथी के कानों में वीणा वादन अर्थात गुंजन किया। तैः मत्तगजं केन बलेन मारितः? उन्होंने मतवाले हाथी को किस शक्ति से मारा?
तै मत्तगजम ऐक्यबलेन मारितः। उन्होंने मतवाले हाथी को एकता की शक्ति से मारा। इस प्रकार एक वाक्येन उत्तरम पूर्ण होते हैं। आइए अब हम अगले अभ्यास प्रश्न पर चलते हैं। युग्म निर्माणम कुरुत, जोड़ियां मिलाइए। ऐक्यबलेन मत्तगजः मारितः, चतुर्थ स्थान से मिलाइए। बुद्धिमानः यः गतम मृतम च न चिंतयति, पंचम स्थान से मिलाइए। काष्ठभेदकः चंचु प्रहारम, तृतीय स्थान प्रथम स्थान से मिलाइए। मक्षिका वीणावादनम, द्वितीय स्थान से मिलाइए। चटका युगलम तृतीय स्थान पर कातर क्रंदनम से मिलाइए। इस प्रकार ये जोड़ियाँ पूर्ण होती हैं। अब हम अगले प्रश्न पर चलते हैं। रिक्त स्थानानि पूरयत, खाली स्थान भरिए। निम्ब वृक्षे एकम चटका युगलम प्रतिवसति स्म। चटका युगलम कातर क्रंदनम आरब्धत। मक्षिका स्वमित्रं मण्डूकं पृष्टवती। मत्तगजः पंके पतितः। ते ऐक्यबलेन मत्तगजं मारितवन्तः। इस प्रकार रिक्त स्थान पूर्ण होते हैं। आइए हम अगले प्रश्न को करें। प्रश्न पाँच, एकता विषये पंच वाक्यानि लिखत। एकता के विषय में पांच वाक्य लिखिए। यह अभ्यास आप लोगों को स्वयं करना है। पहले इनको हिंदी में कीजिए, उसके बाद संस्कृत में अनुवाद कीजिए। प्रश्न छः, पाठे आगतानां जीवानां नामानि परस्परं संबंधं च लिखत। पाठे में, पाठ में आए हुए जीवों के नाम और उनके परस्पर संबंध लिखिए। यह अभ्यास भी आपको स्वयं ही करना है। इस प्रकार यह अध्याय पूर्ण होता है। आशा है आप सभी को यह काफ़ी अच्छे से समझ में आ गया होगा। सभी को नमस्कार, शुभ मंगल कामनाएं।